Hello everyone, welcome to the YouTube channel Botany for All. In our today's video, I'm going to discuss about the topic receptors in the cell signaling. This is the third part of cell signaling series. For the previous videos or for the complete series, you can find out the link in the description. Previous videos में हमने डिस्कस किया था कि CELL SIGNALING क्या होती है, कि कोई भी सिग्नल सेल एक टारगेट सेल को सिग्नल भेजती है, जिस सिग्नल को सिग्नल मॉलिक्यूल या लीगेंड हम कहते हैं। ये सब इंट्रोडक्शन में हम पढ़ चुके हैं। रिसेप्टर के बारे में भी बेसिक इंफॉर्मेशन हम फर्स्ट पार्ट यानी इंट्रोडक्शन में देख चुके हैं। लीगेंड जो होता है, सिग्नल मॉलिक्यूल जो होता है, वो आकर टारगेट सेल पर रिसेप्टर्स से बाइंड करता है, यानी रिसेप्टर जो है वो रिसीविंग पार्ट है जो उस सिग्नल मॉलिक्यूल को गेन करेगा। बायोकेमिकल नेचर अगर बात करें रिसेप्टर्स का, तो ये प्रोटीन्स होते हैं, प्रोटीन्स या ग्लाइकोप्रोटीन्स। ये रिसेप्टर डायरेक्ट सेल के सरफेस पर भी होते हैं मोस्टली, या कभी-कभी अगर सिग्नल मॉलिक्यूल लिपोफिलिक है तो लिपिड लविंग होने के कारण वो क्रॉस कर जाएगा प्लाज्मा मेम्ब्रेन को और डायरेक्ट साइटोसोल में चला जाएगा। फिर उसके जो रिसेप्टर होते हैं वो साइटोसोल, न्यूक्लियस या किसी ऑर्गेनली पर हो सकते हैं। तो अलग-अलग तरह के रिसेप्टर पाए जा सकते हैं CELL SIGNALING में। इन्हीं के बारे में अभी हम डिस्कस करेंगे। Basically what is the receptor that we are going discuss, that receptor is a kind of a protein that accept the ligand, the upcoming ligand. जो भी लिगेंड आया है सीक्रेट होकर, उस लिगेंड को गेन करने का काम जो है वो रिसेप्टर्स करते हैं। तो रिसेप्टर बेसिकली है क्या, ये प्रोटीन्स हैं, प्रोटीन्स हैं या ग्लाइकोप्रोटीन्स भी होते हैं। इनका मेन फंक्शन जो है वो रिसीव करना है सिग्नल मॉलिक्यूल को। ये रिसीव करते हैं सिग्नल मॉलिक्यूल को। किसी भी तरह का सिग्नल मॉलिक्यूल है उसके लिए रिसेप्टर प्रेजेंट है, चाहे वो आउटर सरफेस पर यानी सेल के सरफेस पर हो, चाहे वो साइटोप्लाज्म के अंदर हो, साइटोसोलिक रिसेप्टर्स हो। ये बाइंड करते हैं लिगेंड से यानी सिग्नल मॉलिक्यूल से और सिग्नल ट्रांसडक्शन को इंड्यूस करते हैं। It means उस लिगेंड को जो भी इफेक्ट कॉज करना था सेल के अंदर, मान लीजिए कोई CELL SURFACE रिसेप्टर है, इस पर आकर लिगेंड ने बाइंड किया, तो रिसेप्टर की बाइंडिंग से ही अंदर की तरफ सिग्नल कैस्केड इनिशिएट होता है। यानी जो भी काम इस लिगेंड ने करना है सेल के अंदर इनिशिएट करना है, कोई भी काम सेल का जो बिहेवियर है वो चेंज करना है, या उसके अंदर कोई भी, अ, रिस्पॉन्स एलिमेंट है या ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर्स उनको एक्टिवेट करना है, वो सारे काम एक्टिवेट करने का काम तब होता है जब लिगेंड आकर यूजुअली बाइंड कर जाता है। तो जो खुद रिसेप्टर है इसकी जो इंटरनल डोमेन होती है, जो साइटोसोलिक डोमेन है, वो लिंक होती है कुछ प्रोटीन से या चेन ऑफ प्रोटीन से। जरूरी नहीं कि डायरेक्ट बस लिगेंड आते ही काम शुरू हो गया, पहले कुछ प्रोटीन्स एक्टिवेट होंगे जो कुछ अदर सेवरल प्रोटीन्स को एक्टिवेट करके सेल का बिहेवियर चेंज करते हैं। इसे सिग्नल ट्रांसडक्शन कहते हैं, जो आने वाले पाथवेज में हम डिटेल में पढ़ेंगे ऑफ कोर्स। तो ये क्या करता है, सिग्नल ट्रांसडक्शन को इंड्यूस करता है। टारगेट सेल जो होती है, टारगेट सेल पर होते हैं, सो बेसिकली एक इंफॉर्मेशन है रिसेप्टर के बारे में कि वो है क्या, केमिकल नेचर उनका क्या है और उनका काम क्या है। उनका काम है लिगेंड से बाइंड करना और सेल का जो, अ, अ, ट्रांसडक्शन है, यानी कि जो रिस्पॉन्स है CELL SIGNALING का, उसको ये इंड्यूस करते हैं। Receptor location wise two types के हो सकते हैं। लोकेशन के बेसिस पर दो तरह के रिसेप्टर हो सकते हैं। एक होते हैं इंट्रासेलुलर, जो सेल के अंदर हो, और दूसरा होते हैं CELL SURFACE RECEPTORS। अब वो डिपेंड करेगा आने वाला सिग्नल मॉलिक्यूल कैसा है, उसके अकॉर्डिंग अलग-अलग तरह के रिसेप्टर हैं। अगर लिगेंड जो है या जो मॉलिक्यूल आ रहा है वो हाइड्रोफिलिक है, अगर हाइड्रोफिलिक लिगेंड है तो वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन को क्रॉस नहीं कर पाएगा, तो उसका जो परसीविंग है, उसका जो रिसेप्शन है, वो सेल के सरफेस पर जो रिसेप्टर्स है वो करेंगे। तो ज्यादातर जो रिसेप्टर होते हैं मोस्टली वो CELL SURFACE रिसेप्टर ही होते हैं, क्योंकि लिगेंड भी ज्यादा हाइड्रोफिलिक होता है। कल हमने सिग्नल मॉलिक्यूल के बारे में पढ़ा था प्रीवियस वीडियो में, आप देख सकते हो। तो हाइड्रोफिलिक मॉलिक्यूल ज्यादा होने के कारण CELL SURFACE रिसेप्टर ही ज्यादा होते हैं। ऐसे रिसेप्टर जो प्रेजेंट है सेल के सरफेस पर, on the extra cytosolic side, बाहर की तरफ। कुछ जो होते हैं वो इंट्रासेलुलर भी हो सकते हैं, यानी वो सेल के अंदर प्रेजेंट होते हैं। ऐसा कोई मॉलिक्यूल जो लिपोफिलिक है, mostly lipophilic molecule plasma membrane को क्रॉस कर जाते हैं, अंदर पहुँचते हैं, अंदर जाकर वो अपने रिसेप्टर से बाइंड करते हैं। मान लीजिए न्यूक्लियस पर रिसेप्टर है तो ये इंट्रासेलुलर रिसेप्टर है। अंदर भी, सेल के अंदर भी न्यूक्लियस पर भी हो सकता है, साइटोसोल में भी हो सकता है। जैसे कि स्टीरॉइड हार्मोन जब आते हैं तो स्टीरॉइड हार्मोन्स का रिसेप्टर साइटोसोल में, हालाँकि वो जाकर बाद में न्यूक्लियस पर ही बाइंड करेगा ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर से या अपने रिस्पॉन्स एलिमेंट से बाइंड करने के लिए, लेकिन फिर भी उसका जो फर्स्ट रिसेप्टर है वो साइटोसोल में ही है। तो इंट्रासेलुलर रिसेप्टर जब रिसेप्टर सेल के अंदर हो, इंट्रासेलुलर, और जब रिसेप्टर सेल के सरफेस पर हो, तब वो कहलाते हैं CELL SURFACE रिसेप्टर। मॉलिक्यूल के टाइप पर भी ये डिपेंड करता है। हाइड्रोफिलिक मॉलिक्यूल जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन को नहीं क्रॉस कर सकते, उनका रिसेप्टर इंट्रासेलुलर नहीं हो सकता, तो उनका रिसेप्टर जो है वो CELL SURFACE रिसेप्टर होता है। और लिपोफिलिक मॉलिक्यूल जो मोस्टली क्रॉस कर जाते हैं तो उनका जो रिसेप्टर वो इंट्रासेलुलर है। कुछ एक्सेप्शन से कुछ ऐसे भी लिपोफिलिक मॉलिक्यूल हैं जो सीएसआर से बाइंड करते हैं, यानी CELL SURFACE रिसेप्टर से भी बाइंड करते हैं, बट यूजुअली एक जनरल केस ये है कि हाइड्रोफिलिक सीएसआर से और लिपोफिलिक मॉलिक्यूल जो है वो इंट्रासेलुलर रिसेप्टर से बाइंड करते हैं। तो ज्यादातर लिगेंड हम जानते हैं हाइड्रोफिलिक होते हैं, इसी कारण सीएसआईआर जो है, सीएसआर जो CELL SURFACE रिसेप्टर है, ये मोस्ट कॉमन है। तो दो तरह के रिसेप्टर सेल के अंदर पाए जाते हैं, इंट्रासेलुलर और CELL SURFACE receptor. Both are of protein और glycoprotein nature and they will bind with their ligand, which we also call the signal molecule. Let's talk about the intracellular receptor first. Receptor दो तरह के हैं, इंट्रासेलुलर और CELL SURFACE रिसेप्टर। तो वो रिसेप्टर जो सेल के साइटोसोल साइड या अंदर की तरफ इंट्रासेलुलर है प्रेजेंट, उन्हें हम इंट्रासेलुलर रिसेप्टर्स कहते हैं। यूजुअली इनका जो सिग्नल मॉलिक्यूल होता है वो अभी भी हमने डिस्कस किया था, वो लिपोफिलिक होता है, क्योंकि लिपोफिलिक मॉलिक्यूल जो है स्मॉल साइज के हैं, लिपिड लविंग हैं, तो इजीली प्लाज्मा मेम्ब्रेन को क्रॉस करके सेल के वो अंदर आ जाएँगे।
ये मान लीजिए कोई लिपोफिलिक मॉलिक्यूल है, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन को क्रॉस करेगा और ये अंदर साइटोसोल में एंटर कर जाएगा। ये सपोज न्यूक्लियस है, तो ज्यादातर जो इंट्रासेलुलर रिसेप्टर्स हैं वो न्यूक्लियस पर होते हैं। उनका लिगेंड बाइंडिंग डोमेन बाहर की तरफ है, जो लिगेंड से बाइंड करेगा आने वाले लिगेंड से, और उनका जो इंट्रा पार्ट है, जिसे हम सेल सरफेस रिसेप्टर में तो इंट्रासेलुलर कह देते हैं, यहाँ पर हम इंट्रा न्यूक्लियर कहेंगे, तो न्यूक्लियर के अंदर का जो पार्ट है वो यूजुअली रिस्पॉन्स एलिमेंट्स या ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर्स से बाइंडेड रहता है, या हम कह सकते हैं एक तरह के डीएनए से बाइंडेड है, जो ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर है, जो ट्रांसक्रिप्शन करेगा, ट्रांसलेशन करके खुद को कोड करेगा। तो आने वाली इंफॉर्मेशन यानी कि लिगेंड जाकर न्यूक्लियस का जो रिसेप्टर है उसके लिगेंड बाइंडिंग डोमेन पर बाइंड करेगी। तो इंट्रासेलुलर रिसेप्टर्स के जो सिग्नल मॉलिक्यूल होते हैं वो लिपोफिलिक मॉलिक्यूल्स होते हैं। हमने सिग्नल मॉलिक्यूल में पढ़ा था कि तरह तरह के सिग्नल मॉलिक्यूल्स हो सकते हैं, जैसे कि स्टीरॉइड हार्मोन हो सकते हैं, नॉन स्टीरॉइड हार्मोन हो सकते हैं, कुछ सिंपल हार्मोन हो सकते हैं, प्रोटीन्स हो सकते हैं, पेप्टाइड्स हो सकते हैं, अमाइनो एसिड हो सकते हैं, और हीट, टच, रिस्पॉन्स, इवन कई तरह के लिगेंड प्रेजेंट हो सकते हैं। तो उनमें से केवल लिपोफिलिक, इसको आप सिग्नल मॉलिक्यूल में देख सकते हो कि कौन-कौन से जो है वो लिपोफिलिक होते हैं। मैं यहाँ भी लिख देता हूँ, यूजुअली जो स्टीरॉइड हार्मोन्स हैं उनके रिसेप्टर इंट्रासेलुलर होते हैं, यानी जो सेक्स हार्मोन्स हैं, ठीक है, या कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स हैं, एस्ट्रोजन है, टेस्टोस्टेरोन है, विटामिन डी है, ये भी लिपोफिलिक मॉलिक्यूल है, इनके भी रिसेप्टर जो होते हैं वो इंट्रासेलुलर होते हैं। कुछ नॉन स्टीरॉइड हार्मोन्स के भी, जैसे थायराइड के, ठीक है, या रेटिनोइक एसिड्स के, IP3 के, कॉर्टिसोल के, एल्डोस्टेरोल के, ये कुछ ऐसे सिग्नल मॉलिक्यूल हैं जिनका ये लिपोफिलिक सिग्नल मॉलिक्यूल है, तो इनका रिसेप्टर जो होगा वो इंट्रासेलुलर ही होगा। Intracellular receptor as I have told you earlier cytosol में भी हो सकते हैं और न्यूक्लियस में भी होते हैं। साइटोसोल के रिसेप्टर भी इंट्रासेलुलर कहलाएँगे और न्यूक्लियस के रिसेप्टर भी जो है वो इंट्रासेलुलर कहलाएँगे। इनमें भी मोस्टली जो है रिसेप्टर्स न्यूक्लियस पर ही होते हैं, a few are present in the cytosol. जैसे कि एग्जांपल की बात करूँ तो स्टीरॉइड हार्मोन के जो रिसेप्टर हैं, स्टीरॉइड हार्मोन्स, उनके रिसेप्टर साइटोसोलिक होते हैं। इंट्रासेलुलर में भी साइटोसोलिक, यानी वो न्यूक्लियस पे नहीं है, यहाँ है डायरेक्ट साइटोसोल में। तो उसमें क्या होगा कि स्टीरॉइड्स जो आएँगे या सेक्स हार्मोन्स जो आएँगे वो यहाँ आकर बाइंड करेंगे, फिर उसके बाद ये रिसेप्टर एक्टिवेट होकर न्यूक्लियस पर ही चला जाएगा, बट रादर डायरेक्टली न्यूक्लियस पर प्रेजेंट नहीं है, पहले साइटोसोल के अंदर प्रेजेंट है। सभी इंट्रासेलुलर रिसेप्टर्स की एक कॉमन फैमिली होती है जिसे हम न्यूक्लियर रिसेप्टर फैमिली कहते हैं, न्यूक्लियर रिसेप्टर सुपर फैमिली।
तो चाहे स्टीरोइड का ही रिसेप्टर क्यों ना हो, स्टीरोइड्स के रिसेप्टर साइटोसोलिक हैं, वो भी इसी फैमिली में आते हैं। Have both cytosolic receptor as well as nuclear receptor. तो ऐसा नहीं है कि केवल न्यूक्लियर रिसेप्टर्स की ही ये फैमिली है, इस फैमिली में दोनों तरह के यानी इंट्रासेलुलर रिसेप्टर सारे ही आते हैं। ये कॉमन फैमिली है, स्ट्रक्चर सिमिलर होता है, चाहे वो साइटोसोलिक रिसेप्टर हो चाहे वो न्यूक्लियर रिसेप्टर हो। और इंट्रासेलुलर रिसेप्टर साइटोसोल में भी हो सकते हैं और न्यूक्लियस में भी हो सकते हैं। मॉलिक्यूल्स भी पूछे जा सकते हैं कि कौन कौन से मॉलिक्यूल्स के रिसेप्टर इंट्रा जो है इंट्रासेलुलर है। तो ऑफकोर्स जो लिपोफिलिक है जो क्रॉस कर जाएँगे उनके जो रिसेप्टर है वो इंट्रासेलुलर होते हैं। इनर साइड में ये रिस्पॉन्स एलिमेंट से बाइंड होते हैं। उन रिस्पॉन्स एलिमेंट्स की बाइंडिंग डायरेक्ट ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर से हो सकती है या वो खुद ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर हो सकते हैं, जो क्या करेंगे फिर रिस्पॉन्स को सिक्रेट करेंगे या रिस्पॉन्स को जनरेट करेंगे। यानी इस लिगेंड की वजह से जो भी रिस्पॉन्स होना है उस रिस्पॉन्स को वो ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर जो है वो शो करेंगे। For example if this is a hormone, तो हार्मोनल एक्शन इसने करना है, वो एक्शन सिग्नल ट्रांसडक्शन है, यानी वो सिग्नल आया, ट्रांसड्यूस हुआ सिग्नल की आपको कोई भी जो चीज जो है वो प्रोड्यूस करनी है, यानी हार्मोन प्रोड्यूस करना है, तो उस डीएनए सीक्वेंस ने, ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर ने ट्रांसक्रिप्शन और फिर जीन प्रोडक्ट यानी वो हार्मोन बनाकर सेल के अंदर क्या किया, सिक्रेशन किया, या उसके एक्शंस बना करने के लिए किसी भी हार्मोन के आने पर जो एक्शन परफॉर्म होते हैं उनको वर्क कराने के लिए भी रिस्पॉन्स एलिमेंट जो है वो रिस्पॉन्सिबल है। तो रिसेप्टर पर जैसे ही लिगेंड आया एक्टिव होता है, लिगेंड की बाइंडिंग जो है यूजुअली रिसेप्टर को एक्टिवेट करती है और रिसेप्टर एक्टिवेट होते ही अपने रिस्पॉन्स एलिमेंट्स को एक्टिवेट करता है और रिस्पॉन्स एलिमेंट्स जो है वो फंक्शन को परफॉर्म कराते हैं। कुछ ही एक्सेप्शन ऐसे हैं जो लिगेंड आने पर रिसेप्टर इनएक्टिव हो जाएगा, अदरवाइज लिगेंड के आने पर रिसेप्टर एक्टिव होते हैं हमेशा, ठीक है। तो लिगेंड आएगा तब रिसेप्टर जो है वो एक्टिव होंगे और अपना काम करेंगे। तो जो रिसेप्टर्स होते हैं इंट्रासेलुलर रिसेप्टर, ये मोनोमर या डायमर दोनों फॉर्म्स में एग्जिस्ट कर सकते हैं। मान लीजिए ये न्यूक्लियस है, let's say this is a nucleus, इस पर कोई भी न्यूक्लियर रिसेप्टर प्रेजेंट है। यहां हम सेल दिखाते हैं कि ये कंप्लीट सेल है और ये उसके अंदर न्यूक्लियस है। तो इंट्रासेलुलर रिसेप्टर ऑफ कोर्स ज्यादातर न्यूक्लियस में ही होते हैं, तो ये कोई इंट्रासेलुलर रिसेप्टर है। इंट्रासेलुलर रिसेप्टर मोस्टली मोनोमर होते हैं, सॉरी डायामर होते हैं, तो ये दोनों तरह से एग्जिस्ट कर सकते हैं, मोनोमर भी और डायामर भी। ये अगर यूनिट में डायामर बनाएँगे तो ये अपने रिस्पॉन्स एलिमेंट के साथ डायामर को फॉर्म करते हैं। तो मोनोमर में क्या होता है कि जब लिगेंड आ गया, ये रिसेप्टर है, तो ये रिसेप्टर डायरेक्टली बाइंडेड है किसी ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर से, यहाँ किसी तरह का कोई डायामर फॉर्मेशन नहीं हुई है। लेकिन जब डायमर फॉर्मेशन होगी तब देखिए ये कैसे काम करेगा कि ये कोई रिसेप्टर है, ये डायमर बनाता है एग्जैक्टली अंदर की तरफ, जो इंट्रासेलुलर डोमेन है उसमें ये डायमर बना लेगा लाइक this. दूसरा रिसेप्टर होगा, लिगेंड बाइंडिंग एक पर ही हुई है लेकिन इंट्रासेलुलर डोमेन में ये डायमर की तरह काम करते हैं। तो दो यूनिट होंगे इस तरह से, एक और फिर ये दूसरा यूनिट, और ये रिस्पॉन्स एलिमेंट से बाइंड होंगे।
ठीक है? देखिए यहाँ पर ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर दिखाया था, यहाँ भी जो है ट्रांस रिस्पॉन्स एलिमेंट हो सकता है डायरेक्टली, लेकिन जो रिसेप्टर है वो मोनोमर रहेगा, यानी इस तरह से केवल एक यूनिट रहेगी अंदर जो रिस्पॉन्स एलिमेंट या ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर से बाइंडेड है, रिस्पॉन्स एलिमेंट। तो रिस्पॉन्स एलिमेंट के साथ केवल मोनोमर यूनिट अटैच है रिसेप्टर की, लेकिन अगर रिस्पॉन्स एलिमेंट के साथ रिसेप्टर की डायमर यूनिट अटैच हो, चाहे परसीविंग एक हो चाहे परसीविंग सिग्नल दो भी हो, तो अंदर की तरफ अगर डायमर यूनिट अटैच है रिस्पॉन्स एलिमेंट से तो हम कहते हैं कि डायमर फॉर्म किया है। तो मोनोमर हो सकते हैं, डायमर हो सकते हैं इंट्रासेलुलर रिसेप्टर में। मोनोमर का एक एग्जांपल है स्टीरोआइडोजेनिक फैक्टर रिसेप्टर्स, मैं अलग से लिख देता हूं मोनोमर का एग्जांपल। एक रिसेप्टर होता है स्टीरोआइडोजेनिक फैक्टर वन रिसेप्टर, तो ये एक रिसेप्टर है जो मोनोमर की तरह काम करेगा, डायरेक्टली एक ही यूनिट जो है वो रिस्पॉन्स एलिमेंट से बाइंडेड है। डायमर में दो केस होते हैं, एक होमोडायमर, जब दो एक जैसे यूनिट, मान लीजिए ये एक रिसेप्टर है, ये स्टीरॉइड का रिसेप्टर है, ठीक है, ये स्टीरॉइड का दूसरा रिसेप्टर है, तो इन्होंने डायमर बनाया हुआ है और होमोडायमर, और फिर ये नीचे लिंक है रिस्पॉन्स एलिमेंट से। तो होमोडायमर रिसेप्टर जो है उसका एग्जांपल है स्टीरॉइड रिसेप्टर्स, जो स्टीरॉइड हार्मोन्स के रिसेप्टर हैं वो होमोडायमर के एग्जांपल है। हेट्रोडायमर की अगर बात करें तो जो थायराइड हार्मोन के रिसेप्टर होते हैं, थायराइड हार्मोन के जो रिसेप्टर हैं वो हेट्रोडायमर रिसेप्टर्स हैं। उनमें क्या कंसेप्ट होता है कि मान लीजिए ये एक रिसेप्टर है थायराइड हार्मोन का, तो वो दूसरे थायराइड हार्मोन के रिसेप्टर के साथ बाइंड नहीं करता, वो बाइंड करता है रेटिनोइक एसिड के रिसेप्टर के साथ। ये रेटिनोइक एसिड का रिसेप्टर आर एक्स आर, ये थायराइड का रिसेप्टर मैं इसको टी आर से लिख रहा हूं, फिर ये लिंक है रिस्पॉन्स एलिमेंट से। तो देखिए रिस्पॉन्स एलिमेंट से लिंक तो दो रिसेप्टर है, लेकिन दोनों अलग अलग हैं, एक थायराइड का एक रेटिनोइक का। चाहे लिगेंड थायराइड ही आए फिर भी लिगेंड आने पर एक्टिवेट हो जाएगा रिसेप्टर और रिस्पॉन्स एलिमेंट भी एक्टिवेट हो जाएंगे, या दोनों रहे या कोई भी एक रहे तब भी रिस्पॉन्स एलिमेंट एक्टिव होंगे। लेकिन अगर लिगेंड कोई भी नहीं है ना, तो थायराइड ना रेटिनोइक एसिड, तो फिर रिस्पॉन्स एलिमेंट एक्टिवेट नहीं होंगे। तो ओवरऑल अभी हम ये कह रहे हैं क्योंकि हम रिसेप्टर पढ़ रहे हैं केवल, तो रिसेप्टर में मोनोमर वो एग्जिस्ट कर सकते हैं, डायमर वो एग्जिस्ट कर सकते हैं, डायमर में भी होमोडायमर एग्जिस्ट कर सकते हैं जैसे कि स्टीरोइड के रिसेप्टर्स, और हेट्रोडायमर में जैसे कि थायराइड के रिसेप्टर। तो दूसरा एग्जांपल अगर बात करें इनके अलावा हेट्रोडायमर में थायराइड के जो रिसेप्टर होते हैं वो भी हेट्रोडायमर है, रेटिनोइक एसिड के रिसेप्टर भी फिर हेट्रोडायमर होंगे क्योंकि वो भी थायराइड के साथ रहेंगे, दूसरा जो मोनोमर यूनिट है, और विटामिन डी के रिसेप्टर भी हेट्रोडायमर होते हैं, जबकि होमोडायमर का एग्जांपल है स्टीरॉइड हार्मोन्स।
और मोनोमर का एक एग्जांपल है steroidogenic acid, not acid sorry, steroidogenic factor one R. तो मोनोमर वाला रिसेप्टर कुछ इस तरह से रहेगा रिस्पॉन्स एलिमेंट से बाइंड। ये डीएनए सीक्वेंस है या ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर या रिस्पॉन्स एलिमेंट है ये, तो ये मोनोमर है। डायमर में रिस्पॉन्स एलिमेंट के साथ दो यूनिट अटैच होंगे रिसेप्टर के, सेम है तो होमो और अलग अलग है तो हेटेरोडायमर। इस तरह से जो है रिसेप्टर्स होते हैं इंट्रासेलुलर रिसेप्टर्स। इंट्रासेलुलर रिसेप्टर में ही न्यूक्लियर रिसेप्टर्स के स्ट्रक्चर की हम बात करते हैं। तो मोस्टली जितने भी न्यूक्लियर रिसेप्टर्स हैं, क्योंकि एक ही फैमिली के हैं तो सबका स्ट्रक्चर जो है वो सेम होता है। एक जो है ओवरऑल या कॉमन स्ट्रक्चर क्या है, तो क्योंकि एक ये प्रोटीन है तो प्रोटीन में एन टर्मिनल है और सी टर्मिनल है। This is the N terminal, this is the C terminal. ये दो टर्मिनल एक प्रोटीन के, इसके बीच में बहुत सारे रीजन्स होते हैं। इनको पांच जो है सब पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है इन रीजन्स को, A B C D E, और तीन डोमेन है इस प्रोटीन के। ये एक प्रोटीन है, मेनली रिसेप्टर है बट प्रोटीन है, तो इसके तीन डोमेन है। एक डोमेन जो है वो कहलाती है लिगेंड बाइंडिंग डोमेन। या इसको सीक्वेंशियली अगर हम लिखें तो एन टर्मिनल की तरफ, एन टर्मिनल को हम एक्टिवेशन डोमेन कहते हैं, इसे ए स्लैश बी रीजन भी कहा जाता है, ए बी रीजन। अभी हम स्ट्रक्चर में इसको देखेंगे। एक होता है सेंट्रल डीएनए बाइंडिंग डोमेन जो बीच में होती है, DBD, the DNA binding domain, ये ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर से बाइंड करती है। और एक होती है C terminal ligand binding domain, तो सी टर्मिनल की तरफ एलबीडी लिखते हैं उसे, ligand binding domain. C terminal की तरफ से ये लिगेंड से बाइंड करता है। अगर ये न्यूक्लियर रिसेप्टर है तो साइटोसोल साइड इसकी सी टर्मिनल होगी और एन टर्मिनल जो है वो न्यूक्लियस साइड होगी। लिगेंड बाइंडिंग डोमेन जो है वो सी टर्मिनल की तरफ है। इनको पांच सब पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। पहले मैं ये ड्रॉ कर देता हूं। जो लिगेंड बाइंडिंग डोमेन है वो कुछ इस तरह से होती है, ये लिगेंड बाइंडिंग डोमेन है। ऐसे ही इसके बाद एन टर्मिनल की तरफ डीएनए बाइंडिंग डोमेन होती है, कुछ इस तरह से ये डीएनए बाइंडिंग डोमेन है। और फिर सारा पोर्शन जो है ये ए बी रीजन होता है, ठीक है, यहां से यहां तक ये जो है ये ए बी रीजन है, A slash B region. DNA binding domain region को सी रीजन कहते हैं। ये सब पार्ट्स हैं।
डी पार्ट जो एक हिंज है स्लाइटली, ये डी रीजन है, और लीगेंड बाइंडिंग रीजन जो होता है उसे हम ई रीजन कहते हैं। और उसके बाद एक अननोन रीजन है ये यहाँ से यहाँ तक सी टर्मिनल तक, इसे एफ रीजन कहा जाता है। इसका कोई सब डोमेन जो है वो या इसका जो पार्ट है वो नोन नहीं है। एबी रीजन के अंदर एक एक्टिवेशन फैक्टर होते हैं ए एफ वन। ये जो एबी रीजन है यहाँ, यहाँ पर एक्टिवेशन फैक्टर है ए एफ वन जो लीगेंड इंडिपेंडेंट है। ए एफ वन एक तरह के एक्टिवेशन फैक्टर है जो लीगेंड इंडिपेंडेंट है, लीगेंड के आने पर या ना आने से उनको कोई फर्क नहीं पड़ता, वो एक्टिवेट तभी रहते हैं जब लीगेंड नहीं है, तो इंडिपेंडेंट है ये। जबकि एक और एक्टिवेशन फैक्टर होता है ए एफ टू जो लीगेंड बाइंडिंग पर डिपेंड करता है, तो ए एफ टू लाइन लाई करेगा लीगेंड बाइंडिंग डोमेन में। This is A F two. A F two जो एक्टिवेशन फैक्टर ये लीगेंड डिपेंडेंट है, ये एक्टिवेशन फैक्टर है तो ये कुछ प्रोटीन्स को एक्टिवेट करेंगे दोनों ही, लेकिन ए एफ टू जिन प्रोटीन्स को एक्टिवेट करेगा उनके लिए उसे लीगेंड से बाइंड होगा जब रिसेप्टर, तभी वो कर पाएगा, तो ये लीगेंड डिपेंडेंट है और यही इंपॉर्टेंट है सिग्नलिंग के लिए। ए एफ वन जो ऑलवेज एक्टिव है तो वो अपने प्रोटीन्स को जो है ऑलरेडी टारगेट करता रहेगा, चाहे लीगेंड है या नहीं है, क्योंकि रिसेप्टर के साथ और भी प्रोटीन्स लिंक होते हैं तो वो ए एफ वन से लिंक होंगे। It is independent of the ligand. तो बेसिकली पूरे रिसेप्टर में तीन स्ट्रक्चर्स होते हैं, तीन डोमेन होते हैं। एक एन टर्मिनल की तरफ एक्टिवेशन डोमेन, एक सेंट्रल डोमेन जो बीच में प्रेजेंट है डीबीडी, और एक सी टर्मिनल की तरफ लीगेंड बाइंडिंग डोमेन। तो ये कुछ इस तरह से दिखेगा न्यूक्लियस में। सपोज ये न्यूक्लियस है, ये बाहर सेल है, तो न्यूक्लियस पर ये रिसेप्टर है, सी टर्मिनल बाहर की तरफ है, एन टर्मिनल अंदर है। सी टर्मिनल से लीगेंड बाइंड करेगा लीगेंड बाइंडिंग डोमेन पर। यहाँ कुछ एक्टिवेशन फैक्टर है, वो एक्टिवेशन फैक्टर लीगेंड के आने पर ही एक्टिवेट होंगे। तो ये ट्रांसक्रिप्शनल फैक्टर्स हैं ए एफ टू, ये ट्रांसक्रिप्शनली एक्टिवेशन फैक्टर्स हैं। तो ये कुछ, अ, जो फैक्ट, जो कुछ एलिमेंट होंगे डीएनए एलिमेंट, उनको पर्टिकुलरली एक्टिवेट करेगा लीगेंड के आने पर ही, और उसी से सिग्नल सीक्वेंस, जो सिग्नल मॉलिक्यूल जो आया उसका जो सिग्नल कैस्केड होगा, यानी जो सिग्नल होगा उसको वो रिलीज कर देगा अंदर और फंक्शन कॉज कराएगा। तो ए एफ टू लिगेंड डिपेंडेंट है। उसके बाद डीएनए बाइंडिंग डोमेन है रिसेप्टर की जो अंदर डीएनए से बाइंडेड है, और जो ए एफ वन है, ए एफ वन रीजन, वो other than the DNA binding region में है, तो वो भी एक्टिवेशन फैक्टर है। वो बिना लिगेंड के बाइंडिंग के भी कुछ ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर्स को, being a self transcription factor, वो खुद एक ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर है, तो वो अपना आरएनए और प्रोटीन बनाकर अपने फंक्शन कॉज करता रहेगा। कुछ इस तरह से जो है रिसेप्टर्स की स्ट्रक्चर होती है न्यूक्लियर रिसेप्टर्स की, जिसमें तीन डोमेन है, N terminal activation domain, AB region, central, uh, DNA binding domain और C terminal ligand binding domain. जो डीएनए बाइंडिंग डोमेन होती है ये जिंक डिपेंडेंट है, जिंक आयंस को ये यूज करती है और जो है अपना फंक्शन परफॉर्म करती है। जिंक जो है वो सिस्टीन रेजिड्यू के थ्रू, प्रोटीन का सिस्टीन रेजिड्यू और जिंक को यूज करके डीएनए से ये बाइंडेड रहती है, ये रिसेप्टर की this domain.
स्पेसिफिकली इंट्रासेलुलर रिसेप्टर्स में ही मैंने बताया था दो तरह के रिसेप्टर हैं, एक साइटोसोलिक और एक न्यूक्लियर। हालाँकि न्यूक्लियर रिसेप्टर ज़्यादा है अमाउंट में प्रेजेंट, बट साइटोसोलिक रिसेप्टर भी होते हैं और खासकर स्टीरॉइड हार्मोन्स के। जब सिग्नल मॉलिक्यूल स्टीरॉइड हार्मोन होंगे, ये कोई सेल है, बाहर से लिपोफिलिक मॉलिक्यूल आ रहा है स्टीरॉइड हार्मोन्स, तो वो साइटोसोल में पहुँचेंगे और सबसे पहले साइटोसोलिक रिसेप्टर्स से ही बाइंड करेंगे। ये न्यूक्लियस है, तो स्टीरॉइड हार्मोन का जो रिसेप्टर वो साइटोसोल में होता है, साइटोसोलिक होता है। साइटोसोल के अंदर वो एचएसपी से बाइंड रहता है, हीट शॉक प्रोटीन से। जो स्टीरॉइड रिसेप्टर में इसके लिए एब्रीवेशन एसआर लिखूँगा, steroid receptor HSP heat shock protein से बाइंडेड रहता है और इनएक्टिव रहता है। जैसे ही लिगेंड आएगा, लिगेंड के आने पर एचएसपी जो है वो क्लीव, वो रिमूव हो जाएगा यहाँ से और स्टीरॉइड रिसेप्टर अपने लिगेंड से बाइंड हो जाएँगे और एचएसपी जो है वो फ्री हो जाएगा। एचएसपी फ्री होते हैं स्टीरॉइड रिसेप्टर एक्टिव हो गए और एक्टिव होने पर ये जाते हैं न्यूक्लियस पर और वहाँ जाकर डायामर फॉर्म करते हैं। तो एक साथ दो एंटर कर जाएँगे न्यूक्लियस में। Suppose this is the nucleus, cytosol की तरफ़ से न्यूक्लियस पर आ गया स्टीरॉइड रिसेप्टर, ये है एसआर, ये अपने लिगेंड से बाइंडेड है। ऐसा ही एक और, क्योंकि डायमर है और होमो डायमर है, हमने होमो डायमर में भी मैंने आपको एग्जांपल बताया था, आप प्रीवियसली देख भी सकते हैं प्रीवियस करके। ये एक और स्टीरॉइड रिसेप्टर है और ये दोनों अंदर रिस्पॉन्स एलिमेंट से लिंक होते हैं, ये बात भी हमने डिस्कस करी थी। रिस्पॉन्स एलिमेंट ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर्स हैं या डीएनए सीक्वेंसेस हैं जिन्हें ट्रांसक्रिप्शन करके ट्रांसलेशन करके जीन प्रोडक्ट जो वो बनाना है। अलग अलग तरह के ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर्स को भी एक्टिवेट कर सकते हैं, तो ये रिस्पॉन्स एलिमेंट है। रिस्पॉन्स एलिमेंट पर एक डायामर बना लिया, होमो डायामर। तो जो हार्मोन स्पेसिफिक रिस्पॉन्स एलिमेंट होते हैं इन्हें हम एचआरई कहते हैं, HRE, hormone specific response element. ये हर हार्मोन के लिए स्पेसिफिक है। राइट now हम स्टीरॉइड्स की बात कर रहे हैं, तो ये स्टीरॉइड्स के क्या है, रिस्पॉन्स एलिमेंट्स हैं। अब लीगेंड आने पर ये सारा काम हुआ, एक्टिव हुआ, जो स्टीरॉइड रिसेप्टर है जो पहले साइटोसोल में था वो न्यूक्लियस पर चला गया और फिर उसने सिग्नल ट्रांसडक्शन या सिग्नल कैस्केड को स्टार्ट किया। तो जो स्टीरॉइड हार्मोन्स के रिसेप्टर होते हैं वो होते हैं साइटोसोल में, जबकि थायराइड हार्मोन के जो रिसेप्टर होते हैं वो न्यूक्लियस में होते हैं, उसको भी हम डिस्कस करते हैं। देखिए, अनलाइक the steroid receptors, जो थायराइड रिसेप्टर होते हैं वो ऑलरेडी न्यूक्लियस पर होते हैं। कि suppose this is one cell, ये उसका न्यूक्लियस है, तो ऑलरेडी स्टीरॉइड हार्मोन के लिए लिपोफिलिक मॉलिक्यूल जो है थायराइड हार्मोन, तो वो क्रॉस करेंगे प्लाज्मा मेम्ब्रेन को और वो पहुँचेंगे अपने रिसेप्टर्स के पास। यहाँ उसका रिसेप्टर प्रेजेंट है, ये थायराइड रिसेप्टर है, अंदर होगा रिस्पॉन्स एलिमेंट।
तो रिस्पॉन्स एलिमेंट पर ये हेट्रोडायमर बनाते हैं, यानी दूसरा जो रिसेप्टर आकर इससे बाइंड करेगा एक्टिवेशन पर या उससे पहले भी, वो सेम नहीं रहेगा। तो यहाँ लिगेंड आने पर तो सारे काम होंगे, रिस्पॉन्स एलिमेंट एक्टिवेट होंगे, बट उससे पहले हम समझते हैं कि हेट्रोडायमर क्यों है। हेट्रोडायमर होने का कारण है कि थायराइड का जो रिसेप्टर है वो प्रेजेंट होता है रेटिनॉइड के रिसेप्टर के साथ। तो केवल न्यूक्लियस में देखिए ये रिस्पॉन्स एलिमेंट है, ये कोई डीएनए है, ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर है, या ये कोई रिस्पॉन्स एलिमेंट है। इसमें हम कहते हैं कि टू हाफ साइट्स हैं, जो इसका एक्टिव रीजन है, suppose this is the active region, इसको टू हाफ साइट हम कहते हैं। ये पहली हाफ साइट वन और ये दूसरी half site, two half sites होते हैं इसके रिस्पॉन्स एलिमेंट में। अब एक रिसेप्टर जब यहाँ पर बाइंड करेगा, उसकी डीएनए बाइंडिंग डोमेन होगी, वो यहाँ पर बाइंड करेगी तो पहली हाफ से बाइंड करेगी, ठीक है। तो यहाँ पर मैं बाइंडिंग दिखा रहा हूं, ये रिसेप्टर है, तो ये है थायराइड रिसेप्टर, टीआर से लिख रहा हूं मैं थायराइड रिसेप्टर को। ये सारा काम न्यूक्लियस में है राइट now, ठीक है। ये यहाँ पर मैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन भी दिखा देता हूं कि ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है सपोज। अब होता क्या है कि जब लिगेंड आ रहा है या उससे पहले भी इनएक्टिव स्टेट में भी जो दूसरा मोनोमर यूनिट है और वो सेकंड हाफ पर बाइंड करेगा, यहां पर सेकंड था, ये फर्स्ट हाफ था, ये सेकंड हाफ साइट था। सेकंड हाफ साइट पर रेटिनोइक एसिड का रिसेप्टर आर एक्स आर ऐसे लिखते हैं, आर एक्स आर रेटिनोइड या रेटिनॉइड एक्स रिसेप्टर इसको बोलते हैं। तो ये दोनों रिसेप्टर मिलकर हेट्रोडायमर फॉर्म करते हैं। डायमराइजेशन तो हो गया, तो क्या ये रिस्पॉन्स एलिमेंट को एक्टिवेट कर देंगे एब्सेंस ऑफ लिगेंड में भी? तो ऐसा नहीं होगा। अगर एब्सेंस ऑफ लिगेंड, कोई भी लिगेंड प्रेजेंट नहीं है, उस केस में ये हेट्रोडायमर इनएक्टिव है। यूजुअली प्रोटीन्स का, रिसेप्टर्स का हेट्रोडायमराइजेशन होते ही रिसेप्टर एक्टिवेट हो जाते हैं, लेकिन यहां चाहे दोनों आपस में प्रेजेंट हैं भी, हेट्रोडायमर बना हुआ है, फिर भी हेट्रोडायमर इनएक्टिव रहेगा एब्सेंस ऑफ लिगेंड में। ऐसा अश्योर करेंगे को रिप्रेसर प्रोटीन्स। अगर रेटिनॉइड नहीं है, अगर थायराइड नहीं है, तो फिर यहां पर को रिप्रेसर प्रोटीन्स आकर अटैच हो जाते हैं यहां पर रिस्पॉन्स एलिमेंट से जस्ट ऊपर, जो क्या करेंगे, रिस्पॉन्स एलिमेंट को एक्टिवेट नहीं होने देंगे, क्योंकि रिस्पॉन्स एलिमेंट एक्टिवेट हो गया तो फिर वो सिग्नल कैस्केड या सिग्नल ट्रांसडक्शन को कॉज करेगा। तो को रिप्रेसर प्रोटीन जो है उनका रोल होता है। अब जैसे ही लिगेंड आता है, लिगेंड केम यानी प्रेजेंस है लिगेंड की, तो प्रेजेंस में लिगेंड आते ही जो है एच आर ए एक्टिवेट होगा। कैसे एक्टिवेट होगा कि वो को रिप्रेसर प्रोटीन जो है उनको डिग्रेड कर देगा। जैसे ही लिगेंड आया, चाहे कोई एक लिगेंड आ जाए, रेटिनॉइड या थायराइड हार्मोन लिगेंड, तो हम फिलहाल थायराइड पढ़ रहे हैं, तो थायराइड हार्मोन का जैसे ही लिगेंड आया तो ये जो रिप्रेसर प्रोटीन्स थे ये इनको डिग्रेड कर दिया जाता है। को रिप्रेसर प्रोटीन्स का प्रोटियोसोमल डिग्रेडेशन होता है।
ये तोड़ दिए जाएँगे तो रिस्पॉन्स एलिमेंट जो है वो एक्टिवेट हो जाएँगे। तो हार्मोन्स का पर्टिकुलर हार्मोन थायराइड हार्मोन का एचआरई रिस्पॉन्स एलिमेंट जो है वो एक्टिव होगा। तो यहाँ दोनों हाफ़ साइड पर सेम रिसेप्टर नहीं है, यहाँ पर अलग अलग रिसेप्टर है, इसलिए थायराइड हार्मोन का जो रिसेप्टर है वो हेट्रोडायमर होता है, जबकि स्टीरोइड हार्मोन्स के रिसेप्टर होमोडायमर होते हैं। तो ये इंट्रासेलुलर रिसेप्टर थे जो न्यूक्लियर भी हो सकते थे और साइटोसोलिक भी। साइटोसोलिक हमने देखा स्टीरोइड का था। Other than that mostly intracellular receptors are nuclear receptors itself. एक और कैटेगरी है रिसेप्टर की, cell surface receptor. Now we will discuss the cell surface receptor. उनके जो मॉलिक्यूल होंगे वो हाइड्रोफिलिक होंगे, क्योंकि वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन को क्रॉस नहीं कर पाएँगे, तो उनको सेल के सरफेस पर जो रिसेप्टर है उनसे ही बाइंड होकर अंदर सिग्नल कैस्केड को स्टार्ट करना पड़ेगा। Next are cell surface receptors. ऐसे रिसेप्टर जो सेल के सरफेस पर प्रेजेंट होते हैं। This is the cell और इसके सरफेस पर प्रेजेंट होंगे like this. This is a receptor, this is called the CSIR, the cell surface receptor. अब CELL SURFACE RECEPTOR उन सिग्नल मॉलिक्यूल्स के लिए हैं जो हाइड्रोफिलिक हैं, for the hydrophilic signal molecules. ऐसा इसलिए क्योंकि वो क्रॉस नहीं कर पाएँगे, वो लिपिड लविंग नहीं है, तो वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन पर सेल सरफेस पर रिसेप्टर पर आकर बाइंड होंगे और फिर अंदर जो है सिग्नल कैस्केड या सिग्नल ट्रांसडक्शन को कॉज करेंगे। जो भी इफेक्ट सेल को कॉज करना है, सेल का जो बिहेवियर उसको चेंज करेंगे ये। तो CELL SURFACE RECEPTOR जो है वो हमेशा हाइड्रोफिलिक मॉलिक्यूल से बाइंड करते हैं और कुछ लिपोफिलिक मॉलिक्यूल भी, ये हमने सिग्नल मॉलिक्यूल में भी पढ़ा था, ये हमने जो है आपके इंट्रासेलुलर रिसेप्टर्स में भी कंसेप्ट मैंने बताया था कि लिपोफिलिक भी कुछ a few also bind to cell surface receptor. Mostly जो रिसेप्टर्स होते हैं वो CELL SURFACE RECEPTOR ही होते हैं। रिसेप्टर जो भी CELL SIGNALING में पाए जाते हैं उसमें ज्यादातर CELL SURFACE RECEPTOR ही पाए जाते हैं। तो देखो स्टीरोइड हार्मोन या कुछ नॉन स्टीरोइड हार्मोन, थायराइड जो था, IP3 था, कॉर्टिसोल था, एल्डोस्टेरोन था, वो सब क्योंकि लिपोफिलिक थे तो वो इंट्रासेलुलर रिसेप्टर से बाइंड कर रहे थे। लेकिन ऐसे मॉलिक्यूल जो हाइड्रोफिलिक हैं वो CELL SURFACE RECEPTOR से बाइंड करेंगे, तो उनके कुछ एग्जांपल्स हैं न्यूरोट्रांसमीटर्स, अदर हार्मोन्स, स्टीरोइड या नॉन स्टीरोइड के अलावा भी कुछ और हार्मोन्स, इम्यून जो प्रोटीन्स होते हैं जैसे कि साइटोकाइन्स, ग्रोथ फैक्टर्स जो सेल खुद की प्रोलिफरेशन के लिए जनरेट करती है, कुछ सेल एडिशन मॉलिक्यूल्स या न्यूट्रिएंट्स या आयंस। ये कुछ एग्जांपल हैं जो हाइड्रोफिलिक मॉलिक्यूल है और यही CELL SURFACE RECEPTOR से बाइंड करेंगे। तो ऑफकोर्स ज्यादा यही होंगे क्योंकि ज्यादातर जो CELL SIGNALING होती है उसमें सिग्नल मॉलिक्यूल हाइड्रोफिलिक होता है और उसमें रिसेप्टर जो होता है वो CELL SURFACE RECEPTOR होता है। तो नाम से ही पता चल रहा है सेल सरफेस है तो ये प्रेजेंट है प्लाज्मा मेम्ब्रेन पर और सेल के सरफेस पर, क्योंकि सेल का सरफेस प्लाज्मा मेम्ब्रेन फॉर्म करती है एनिमल्स के अंदर। और प्लांट में भी बात करेंगे अगर ये प्रेजेंट है तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन में ही प्रेजेंट होंगे। ये सिग्नल ट्रांसड्यूसर है। ट्रांसड्यूसर इसलिए है, ट्रांसडक्शन यानी कन्वर्जन करते हैं। ये कन्वर्जन करते हैं एक्स्ट्रा सेलुलर सिग्नल का इंट्रासेलुलर सिग्नल में। बाहर से कोई सिग्नल आता है और वो अंदर सेल को जो है ट्रिगर करता है या ऑपरेट करता है। ये टारगेट सेल है। सिग्नल सेल ने जो सिग्नल भेजा हाइड्रोफिलिक मॉलिक्यूल, वो यहाँ जैसे ही आकर बाइंड किया तो अंदर प्रोटीन के अंदर चेंजेस आए। जो इनकी इंटरनल डोमेन है वो डायरेक्ट किसी चीज से लिंक हो सकती है, किसी ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर से जो डायरेक्ट न्यूक्लियस में चला जाए, या वो चेन ऑफ प्रोटीन्स के थ्रू भी लिंक हो सकती है कि पहले वो किसी एक चीज को एक्टिवेट करे, वो एक चीज दूसरी को करे, वो तीसरी को करे, वो चौथी को करे, और फिर लास्ट ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर जो वो न्यूक्लियस में जाए। तो चेन ऑफ ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर्स या चेन ऑफ प्रोटीन्स के थ्रू भी एक्टिवेशन हो सकता है सेल का, सेल का जो बिहेवियर है जो चेंज होना है इस लिगेंड की वजह से, और डायरेक्टली भी हो सकता है। तो जब चेन ऑफ प्रोटीन्स के थ्रू होता है या कोई ऑपरेट करता है इस चीज को, तो उसे हम सेकेंडरी मैसेंजर कहते हैं। पहले भी इसका कंसेप्ट हमने डिस्कस किया था। जो मैसेज जो हमारा लिगेंड आया है बाहर से वो प्राइमरी मैसेंजर है या डायरेक्ट वो लिगेंड है। कल एक एग्जांपल मैंने बताया था कि पहले इंफॉर्मेशन देने के लिए राजदूत होते थे जो एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर आते थे। ये कोई किंगडम है, किंगडम वन। किंगडम वन ने कोई मैसेज भेजा आपने राजदूत के थ्रू किंगडम टू को, तो किंगडम टू पर गेट कीपर होते थे, वो इस राजदूत को डायरेक्ट अंदर आने दे और राजा किंग टू को बताने दे या किंगडम टू के किंग को बताने दे कि इंफॉर्मेशन क्या है। तो प्राइमरी मैसेंजर ने ही अपना काम डायरेक्ट स्टार्ट कर दिया। ऐसा रेयरली है। कुछ कभी कभी सेकेंडरी मैसेंजर भी काम करेंगे। कैसे कि जो प्राइमरी मैसेज आया है वो मैसेज पहले बता दिया जाए किंगडम टू के गेट कीपर को, तो ये गेट कीपर सेकेंडरी मैसेंजर है, ये भी अंदर किसी किसी को और बता सकता है, ये भी जाकर डायरेक्ट राजा को वो इंफॉर्मेशन बता सकता है। तो अगर प्राइमरी मैसेंजर ने इंफॉर्मेशन रिलीज कर दी और उसको गेन किया किसी और मैसेंजर ने, तो वो सेकेंडरी मैसेंजर कहलाते हैं। यानी जो पास ऑन की जाएगी इंफॉर्मेशन सेल के बिहेवियर को चेंज करने के लिए, लिगेंड के अंदर जो इंफॉर्मेशन थी, जो भी बात थी, वो उसने पहले किसी और को अगर शेयर कर दी और फिर जाकर आगे फंक्शन परफॉर्म होंगे, तो वो सेकेंडरी मैसेंजर कहलाएँगे। सेकेंडरी मैसेंजर जो होते हैं ये इंट्रासेलुलर मॉलिक्यूल्स हैं, सेल के खुद के मॉलिक्यूल हैं, जो कब एक्टिवेट होते हैं, एक्टिवेट होते हैं ऑन लिगेंड बाइंडिंग, कि जब लिगेंड या प्राइमरी मैसेंजर आ जाएगा ये तभी सेकेंडरी मैसेंजर की तरह काम करेंगे, अदरवाइज ये इंट्रासेलुलर मॉलिक्यूल्स तो हैं ही। तो बीइंग ट्रांसड्यूसर सेल का बिहेवियर ये चेंज कर सकते हैं, क्योंकि जो भी इंफॉर्मेशन आई है उस लिगेंड मॉलिक्यूल में जो इसके अंदर ट्रिगर करेगी चेंजेस, वो ट्रांसडक्शन के थ्रू ही चेंज आ सकते हैं। अंदर जो प्रोटीन्स या जो रिस्पॉन्स फैक्टर्स हैं वो एक्टिवेट होंगे और फिर वो अलग-अलग तरह का बिहेवियर शो करेंगे। तो इन सब में प्रोटियोलिटिक क्लीवेज भी हो सकता है कि कोई लिगेंड आए अंदर किसी प्रोटीन को तोड़ दिया जाए। फॉर एग्जाम्पल हार्मोन्स में ही हम बात करते हैं, जैसे ऑक्स I double एक प्लांट का मैं एग्जाम्पल दे रहा हूं, ये इनहिबिटर है जो ऑक्सीजन के रिस्पॉन्स फैक्टर्स को बाइंड करके रखता है।
एआरएफ एक ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर है जो न्यूक्लियस में जाने के बाद ऐसे प्रोटीन बनाता जो ऑक्सीजन का काम करते। फॉर एग्जांपल ऑक्सीजन का एक काम है सेल को एक्सपेंड कराना। तो सेल को एक्सपेंड कराने वाले प्रोटीन या पार्थेनोकार्पी कराने वाले प्रोटीन या जो भी प्रोटीन जो ऑक्सीजन का फ़ंक्शन है, ऑक्सीजन हार्मोन का, वो प्रोटीन्स को एक्टिवेट एआरएफ कराता। लेकिन एआरएफ अभी इनएक्टिव फॉर्म में है, क्योंकि उसके साथ aux I double A inhibitor binded है। तो अब देखो लीगेंड आने पर इसको प्रोटियोलिटिक क्लीवेज इसको तोड़ दिया जाता है ऑक्स आई डबल ए को। जैसे ही ऑक्सीजन हार्मोन आया, ये टूट गया इनहिबिटर इनहिबिटर टूट गया तो A R F response element free होकर या ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर एआरएफ फ्री होकर न्यूक्लियस में गया, वहाँ जाकर उसने अलग अलग तरह के प्रोटीन बनाने शुरू कर दिए जो ऑक्सीजन का फ़ंक्शन कॉज करते हैं। तो एक बेस्ट एग्जांपल था अभी समझाने के लिए कि सिग्नल ट्रांसडक्शन है क्या। सेल बिहेवियर चेंज कर सकता है लीगेंड जैसे कि यहाँ लीगेंड आने पर प्रोटियोलिटिक क्लीवेज हुआ एक इनहिबिटर प्रोटीन का, उस प्रोटीन को तोड़ दिया गया, उस प्रोटीन के टूटने से रिस्पॉन्स एलिमेंट एक्टिव हुए। तो ऐसे ही ये सेल का बिहेवियर चेंज करते हैं, जो आपके CELL SURFACE रिसेप्टर हैं, ये लीगेंड से बाइंड करते ही अंदर जो है चेन ऑफ़ प्रोटीन्स को या प्रोटीन्स को या ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर्स को एक्टिवेट करते हैं और सेल के अंदर चेंजेस लाते हैं। तो वो बिहेवियर इंक्लूड हो सकते हैं प्रोटियोलिटिक क्लीवेज, ये फॉस्फोराइलेशन करते हैं कि लीगेंड आते ही कोई प्रोटीन फॉस्फोराइलेट होकर एक्टिवेट हो जाए या कोई प्रोटीन फॉस्फोराइलेट होकर इनएक्टिवेट भी हो जाए। हो सकता है कोई इनहिबिटर हो तो वो इनएक्टिवेट हो जाए, हो सकता है कोई एक्टिवेटर हो तो वो एक्टिवेट हो जाए। मिथाइलेशन हो सकता है, यूबिक्विटिनाइलेशन हो सकता है, तो अलग अलग तरह के सेल बिहेवियर हो सकते हैं जो आने वाले पाथवेज में हम ऑफकोर्स पढ़ेंगे। Right now we are only discussing the cell surface receptor. तो सेकेंडरी मैसेंजर की मैं बात कर रहा था, जैसे ही आता है अगर कोई सेकेंडरी मैसेंजर एक्टिवेट किया गया है जो उस इंफॉर्मेशन को आगे आप पहुंचाएगा, तो इसके कुछ एग्जांपल मैं आपको बताता हूं। सीएमपी, साइक्लिक एएमपी। सीएमपी एक न्यूक्लियोटाइड है जो सेकेंडरी मैसेंजर की तरह वर्क करता है। आने वाले पाथवेज में, CELL SIGNALING पाथवेज में हम इनको पढ़ेंगे डिटेल में, आपको पता चलेगा सीएमपी कैसे वर्क करता है। कैल्शियम भी, कैल्शियम भी एक सेकेंडरी मैसेंजर है, साइक्लिक एएमपी भी एक सेकेंडरी मैसेंजर है और ये वाटर सॉल्यूबल है। वाटर सॉल्यूबल होने के कारण ये जाकर डिफ्यूज नहीं होते प्लाज्मा मेम्ब्रेन में, ये डिफ्यूजेबल है खुद साइटोसोल में ही। एक और सेकेंडरी मैसेंजर होता है डीएजी, डाई असाइल ग्लिसरॉल। ये लिपोफिलिक है, यानी ये लिपिड सॉल्यूबल है, तो ये जाकर प्लाज्मा मेम्ब्रेन में डिफ्यूज हो जाता है और सिग्नलिंग को परफॉर्म करता है, या बाकी प्रोटीन्स को जाकर प्लाज्मा मेम्ब्रेन से एक्टिवेट करेगा, चाहे क्लीव हो चाहे डायरेक्ट जो है एक्टिवेट करे। तो C A M P, cyclic A M P, calcium और डाइएसाइल ग्लिसरॉल, ये कुछ एग्जांपल्स हैं सेकेंडरी मैसेंजर के। तो ये होते हैं CELL SURFACE रिसेप्टर। स्ट्रक्चर हम देखते हैं CELL SURFACE रिसेप्टर में तीन सब डोमेन्स होती हैं CELL SURFACE रिसेप्टर की।
Let's talk about the structure of the cell surface receptor. तो टोटल तीन डोमेन होते हैं, क्योंकि एक रिसेप्टर है, एक प्रोटीन्स है, और कैसे ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन है। पेरिफेरल प्रोटीन केवल सेल के सरफेस पर ही होते हैं, लेकिन जो इंट्रिंसिक या ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन होते हैं वो सेल पर एम्बेडेड होते हैं पूरी प्लाज्मा मेम्ब्रेन में। तो हम ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन में भी हमने पढ़ा हुआ है कि उसमें तीन डोमेन्स होती है। सिमिलरली सपोज ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है और ये उसकी थिकनेस है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन की थिकनेस, तो एक पार्ट है इसका एक्स्ट्रा साइटोसोलिक जो बाहर की तरफ है, एक्स्ट्रा सेलुलर डोमेन, क्योंकि ये सेल सरफेस रिसेप्टर है तो बाहर से लाइक दिस, ये इसका एक्स्ट्रा सेलुलर डोमेन, मैं इसको सीरियल नंबर वन लिख रहा हूं, जो बाहर की तरफ है एक्स्ट्रा साइटोसोल पार्ट में। इसका काम रहेगा लिगेंड से बाइंड करना, अलग अलग तरह के लिगेंड जैसे न्यूरोट्रांसमीटर्स, हार्मोन, आयन, उन सबसे ये बाइंड करेगा, लिगेंड बाइंडिंग। फिर मिडल पार्ट जो है, जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन में, इसे हम, ये हाइड्रोफोबिक डोमेन है, इसे हम ट्रांस मेम्ब्रेन पार्ट कहते हैं। हाइड्रोफोबिक, हाइड्रोफोबिक है इसलिए यहाँ पर ही सर्वाइव कर पा रहा है। मेम्ब्रेन टोपोलॉजी के अकॉर्डिंग हाइड्रोफोबिक पार्ट रुक जाता है कहां पर, मेम्ब्रेन में, तो ये हाइड्रोफोबिक पार्ट है। इसको अगर यहां दिखाएं ऐसे तो ये हाइड्रोफोबिक पार्ट है, सेकंड वन, यहां भी सेकंड वन, और ये ट्रांस मेम्ब्रेन पार्ट है। अपर पार्ट था लिगेंड बाइंडिंग डोमेन, कुछ इस तरह से दिखाया जाता है लिगेंड बाइंडिंग डोमेन को, जो आने वाले लिगेंड से बाइंड करेगी, दिस इज द लिगेंड। और थर्ड पार्ट होता है इंट्रासेलुलर, अंदर की तरफ। इंट्रासेलुलर पार्ट का मेन वर्क है सिग्नल ट्रांसडक्शन में, ये अलग-अलग तरह के रिस्पॉन्स कॉज करेगा। ये मान लीजिए इंट्रासेलुलर पार्ट है, this is the intracellular part. C terminal तो नहीं लिखेंगे, इंट्रासेलुलर है क्योंकि टर्मिनल तो कोई भी हो सकता है। टोपोलॉजी आपने पढ़ी हुई है प्रोटीन सॉर्टिंग में, अलग-अलग टोपोलॉजीज हो सकती है, अंदर सी टर्मिनल भी हो सकता है और एन टर्मिनल भी। तो टोटल तीन पार्ट है। इंट्रासेलुलर पार्ट है जो सिग्नल ट्रांसडक्शन कॉज करेगा, जैसा लिगेंड आया उसको जो भी बिहेवियर शो करना है उस बिहेवियर को शो करा जाएगा अंदर इंट्रासेलुलर पार्ट से ही, जो लिंक होता है अलग-अलग तरह के ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर से अंदर, एक चेन ऑफ ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर से लिंक हो सकता है, फिर न्यूक्लियस में जा सकता है, डायरेक्टली भी न्यूक्लियस में जा सकता है। इंट्रासेलुलर पार्ट एंजाइम से लिंक हो सकता है, किसी एंजाइम से लिंक हो, यानी किसी प्रोटीन से लिंक हो, या इंट्रासेलुलर पार्ट कुछ रिसेप्टर्स का खुद एंजाइम हो सकता है, एंजाइम इटसेल्फ। तो रियली में इंट्रासेलुलर पार्ट ही है जो अपने आप को ट्रिगर करके, अपने आप को परफॉर्म करके कोई भी एक्शन, चाहे किसी दूसरे प्रोटीन के साथ एक्टिवेट होकर, ये अपना जो है मॉडल या सिग्नल ट्रांसडक्शन ये परफॉर्म करते हैं। तो बाई स्ट्रक्चर तीन पार्ट है, एक्स्ट्रा सेलुलर पार्ट जो बाहर है लिगेंड से बाइंड करेगा, जो आपका ट्रांस मेम्ब्रेन पार्ट है ट्रांस मेम्ब्रेन पार्ट जो मेम्ब्रेन में स्पान है, और तीसरा पार्ट जो इंट्रासेलुलर पार्ट है, जो सिग्नल ट्रांसडक्शन को कॉज करता है। सिग्नल ट्रांसडक्शन के लिए प्रोटीन टू प्रोटीन एक को एक्टिवेट किया, फिर दूसरे को किया, या transcription factor to transcription factor ऐसे जा सकते हैं, और फिर फाइनली इफेक्टर प्रोटीन को ही अल्टर करेंगे। या क्या हो सकता है कि इंट्रासेलुलर डोमेन जो है, वो खुद एंजाइमेटिक भी हो सकती है, कि कोई एंजाइमेटिक एक्टिविटी परफॉर्म करे और यही फ़ंक्शन को है जो परफॉर्म कर दे, क्योंकि एंजाइम मेटाबॉलिक फ़ंक्शन करेंगे, ये खुद एंजाइम हो सकती है या किसी एंजाइम से लिंक हो सकती है, ठीक है तो वही डायरेक्ट एक्टिविटी को परफॉर्म कर सकते हैं, या protein to protein effector protein को एक्टिवेट अल्टर करके उसको न्यूक्लियस में भेज के अपने इफ़ेक्ट जो है वो कॉज कर सकते हैं। तो ये होता है स्ट्रक्चर CELL SURFACE रिसेप्टर का। हम मैकेनिज्म की अगर बात करें कि कैसे ये काम करते हैं, लिगेंड के आने पर CELL SURFACE रिसेप्टर काम कैसे करते हैं, तो उसमें दो मॉडल्स सजेस्ट किए जाते हैं। एक मॉडल होता है डाइमराइजेशन। इस मॉडल में ऐसा सजेस्ट किया जाता है या साइंटिस्ट मानते हैं कि लिगेंड बाइंडिंग से पहले रिसेप्टर मोनोमर फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। देखिए कुछ इस तरह से, ये कोई रिसेप्टर है, ये उसका मोनोमर है, इसके अंदर कोई प्रोटीन है, इसका रिस्पॉन्स एलिमेंट मान लीजिए। रिस्पॉन्स एलिमेंट हम न्यूक्लियस के लिए एग्जैक्टली यूज़ करते हैं, यहाँ हम कह सकते हैं कि ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर है ये, ठीक है, ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर। तो जैसे ही लिगेंड बाइंडेड नहीं है तब तक ये मोनोमर फॉर्म में है। जैसे ही लिगेंड आया तो लिगेंड आने पर ये डायमर बना लेता है और एक्टिवेट हो जाता है। तो माना जाता है कि डायमराइजेशन से रिसेप्टर एक्टिव होते हैं। एक और मॉडल है जो सजेस्ट करता है कॉन्फ़िगरेशनल चेंजेस या रोटेशन, कॉन्फॉर्मेशनल या कॉन्फ़िगरेशनल चेंजेस। कुछ साइंटिस्ट मानते हैं कि डायमर का कंसेप्ट नहीं है, एक्चुअली रिसेप्टर जो है वो मोनोमर फॉर्म में भी या डायमर फॉर्म में भी, जैसा भी वो प्रोटीन है वैसा ही वो एग्जिस्ट करता है। मान लीजिए मैं कोई मोनोमर मान लेता हूं, जब तक रिसेप्टर नहीं होते इनका जो इंट्रासेलुलर पार्ट है वो जैसा भी है वो अंदर इनएक्टिवेटेड प्रोटीन से लिंक है, लेकिन जैसे ही लिगेंड आकर बाइंड करेगा, लिगेंड आकर बाइंड करने पर जो ट्रांस मेम्ब्रेन पार्ट है, ना कि इंट्रासेलुलर, सुनिए ध्यान से, ट्रांस मेम्ब्रेन पार्ट जो है उसमें चेंज आ जाता है। According to this model rotation हो जाएगा ट्रांस मेम्ब्रेन पार्ट में। अब ये ट्रांस मेम्ब्रेन पार्ट का रोटेशन अंदर इंट्रासेलुलर पार्ट को इस तरह से अफेक्ट करता है कि पहले वो जिन इनएक्टिव प्रोटीन से लिंक था वो उससे हट जाएँगे, तो उनके हटने से या तो इनहिबिशन हटने से अपने आप ही एक्टिवेट हो जाएँगे, या कुछ एक्टिवेटर प्रोटीन आकर नई कॉन्फ़िगरेशन से आकर या नई कॉन्फर्मेशन से आकर बाइंड कर लेंगे। तो लिगेंड आने पर चेंज होता है रिसेप्टर की शेप। अब वो अमीनो एसिड जब चेंज होंगे ना तो वो चेंज कैसा होगा कि वो या तो इनहिबिटर्स को अपने से अलग कर देगा या प्रमोटर्स को अपने पास बुलाकर सिग्नल ट्रांसडक्शन को कॉज करेंगे। तो दो मैकेनिज्म हो सकते हैं, या तो डाइमराइजेशन से काम करते हैं, और दोनों मैकेनिज्म लिंक है देखिए इंट्रासेलुलर पार्ट से ही। इंट्रासेलुलर पार्ट डाइमराइज होगी या वो रोटेट करेगा ट्रांसमेम्ब्रेन पार्ट, जिससे इंट्रासेलुलर पार्ट जो है वो अफेक्ट होगा, और ऐसे करके CELL SURFACE रिसेप्टर वर्क करते हैं। तो CELL SURFACE RECEPTORS की तीन जो है मेन क्लास होती है या तीन टाइप के होते हैं। इन्हीं के बेसिस पर अलग अलग CELL SIGNALING पाथवे हैं जिनको हम आने वाले लेक्चर्स में, अपकमिंग वीडियोस में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तीन तरह के CELL SURFACE रिसेप्टर होते हैं, एक आयन चैनल लिंक्ड।
पहली बात तो रिसेप्टर दो, इंट्रासेलुलर और सेल सरफेस, उसमें भी सेल सरफेस रिसेप्टर ज्यादा होते हैं हाइड्रोफिलिक मॉलिक्यूल्स के लिए, और उसमें भी सीएसआर में भी तीन तरह के जो है रिसेप्टर के टाइप हो सकते हैं, ion channel linked receptors, G protein coupled receptors, और थर्ड होते हैं एंजाइम लिंक्ड रिसेप्टर्स। इन्हीं को हम डिटेल में पढ़ेंगे, इन्हीं के सिग्नल पाथवेज को हम डिटेल पढ़ेंगे। इसमें भी मोस्ट अबंडेंट जो है वो जीपीसीआर है, जी प्रोटीन कपल्ड रिसेप्टर, इसको जीपीसीआर भी कहते हैं। आयन चैनल लिंक्ड रिसेप्टर और एंजाइम लिंक्ड रिसेप्टर तीनों सेल सरफेस रिसेप्टर्स हैं, लेकिन अपने इंट्रासेलुलर डोमेन के बेसिस पर अलग-अलग हैं। सीरियल नंबर वन से टू की तरफ accordingly ion channel linked receptor का जो इंट्रासेलुलर पार्ट है वो गेटेड होता है। आयन के लिए स्पेसिफिक है ये, आयन आने पर जो है अपने चैनल्स को ओपन करते हैं या न्यूरोट्रांसमीटर्स के आने पर, आयन या न्यूरोट्रांसमीटर के लिए स्पेसिफिक है, ठीक है। तो इनका जो इंटरनल पार्ट है वो आयन चैनल एक तरह का, जैसे लिगेंड आएगा ट्रांसमेम्ब्रेन पार्ट भी जो इंटरनल पार्ट है वो एक तरह का चैनल ओपन हो जाएगा, और ये गेटेड चैनल है, स्पेसिफिकली आयन आने पर ही और स्पेसिफिक आयन आने पर ही ये ओपन होते हैं। जी प्रोटीन कपल्ड रिसेप्टर्स में जो इंट्रासेलुलर पार्ट है, ये रिसेप्टर है सेल सरफेस रिसेप्टर ही, इंट्रासेलुलर पार्ट एक प्रोटीन से लिंक होता है, उस प्रोटीन को हम कहते हैं जी प्रोटीन। तो जी प्रोटीन से लिंक होने के कारण इस प्रोटीन को जी प्रोटीन कपल्ड रिसेप्टर कहते हैं। आयन चैनल से लिंक होने के कारण आयन चैनल लिंक्ड रिसेप्टर कहते हैं। और एंजाइम लिंक्ड रिसेप्टर में जो इंट्रासेलुलर पार्ट है वो किसी एंजाइम से लिंक होता है, और कभी-कभी खुद एंजाइम इटसेल्फ भी हो सकता है इंट्रासेलुलर पार्ट। तो ऐसे करके तीन टाइप के सेल सरफेस रिसेप्टर हैं, इनको बहुत डिटेल में हम पढ़ेंगे। We will firstly start with the G protein coupled receptor in our upcoming video, that is tomorrow, या नेक्स्ट पार्ट में आप इसको देख सकते हैं। तो ये था रिसेप्टर का कंसेप्ट सेल सिग्नलिंग में, the introduction, signal molecule and the receptor we have discussed. So that is all for today. Have a good time. If you really like the video, kindly like the video and share and subscribe the channel Botany for All. Thank you very much. Have a nice day.